जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक दिन पहले गोवा में Amit Shah ने मनोहर पर्रिकर को याद करते हुए सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में बात की थी और याद करते हुए उन्होंने ये कहा था कि भाई pakistan अगर अपनी हरकतों से बाज नहीं आया और जिस प्रकार की हरकतें भी चल रही हैं, जिस प्रकार से कश्मीर में भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस बढ़ गया, जिसके बाद सेना को कार्रवाई करनी पड़ी है, अगर ये सब चीज़ें यूं ही चलती रहीं तो कहीं ना कहीं pakistan को दोबारा अपनी गलतियों का अंजाम भुगतना पड़ेगा और अगर ज़रूरत पड़ी तो दोबारा सर्जिकल स्ट्राइक भी हो सकती है। ऑब्वियसली बात है, इस बात से pakistan को मिर्ची लगनी ही थी, क्योंकि कर तो वो कुछ पाते नहीं है, सिर्फ अपने आप को मिर्ची ही लगा पाते हैं। वैश्विक पटल पर भी अगर हम बात करें तो pakistan की कोई खास इज्जत अब रह नहीं गई है, कोई भी देश उनके साथ खड़ा नहीं होना चाहता, इवन तालिबान को भी अपने साथ लाकर अब कहीं ना कहीं वो खुद ही पछता रहे हैं। तो ऐसे में अब सबसे बड़ी बात सामने ये आ जाती है कि भाई pakistan आखिर क्या कर सकता है। तो pakistan दे सकता है मुंह से जवाब, और pakistan ने वही दिया है। एक दिन पहले गृहमंत्री Amit Shah ने कहा था कि अगर pakistan अपनी हरकतों से बाज नहीं आया तो भारत उस पर एक और सर्जिकल स्ट्राइक कर सकता है। इस पर pakistan ने कहा है कि pakistan एक शांतिप्रिय देश है, लेकिन अगर भारत कोई भी आक्रामक कार्रवाई करता है तो उसे नाकाम कर देंगे। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और भारत के पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को याद करते हुए शाह ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक भारत की रक्षा में एक नया अध्याय था। हमने संदेश दिया था कि कोई भी भारत की सीमाओं पर हरकत नहीं कर सकता, बातचीत का समय था, लेकिन अब जवाब देने का समय आ गया। इस बयान के बाद pakistan ने कहा है कि Amit Shah का बयान अधिक सर्जिकल स्ट्राइक के लिए चेतावनी देने वाला है। ये गैर जिम्मेदाराना और उत्तेजक है। pakistan के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि उनका भ्रमपूर्व बयान केवल भाजपा आरएसएस संगठबंधन के वैचारिक कारणों और राजनीतिक लाभ दोनों के लिए क्षेत्रीय तनाव को भड़काने की प्रवृत्ति को दिखाता है, जो pakistan के प्रति शत्रुता पर आधारित है। उसने कहा कि जबकि pakistan एक शांतिप्रिय देश है, हम किसी भी आक्रमण और मंसूबे को पूरी तरह से विफल करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। pakistan विदेश मंत्रालय ने कहा कि 2019 में भारत के बालाकोट दुस्साहस को pakistan ने तेजी से रिस्पांस दिया। इसमें भारतीय लड़ाकू विमान को गिराना और भारतीय वायुसेना के पायलट को पकड़ना शामिल है। ये भारतीय आक्रमण को रोकने के लिए हमारा सशस्त्र बलों की इच्छा, क्षमता और तैयारियों को पूरी तरह से दिखाता है। गृहमंत्री Amit Shah का ये बयान और pakistan का इस पर जवाब ऐसे समय पर आया है जब जम्मू कश्मीर में नागरिकों की हत्या की घटनाओं में इजाफा हो रहा है। शाह तेईस अक्टूबर से पच्चीस अक्टूबर के बीच जम्मू कश्मीर का भी दौरा करेंगे। अगस्त 2019 में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को खत्म करने के बाद उनकी पहली यात्रा है। गौरतलब है कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के हटने के बाद से ही pakistan को अधिक मिर्ची लगी हुई है और यही वजह है कि pakistan के नेता भारत के खिलाफ आए दिन जहर भी उगलते रहते हैं। लेकिन देखिए, मुद्दे की बात यही है कि pakistan चाहे बोल कुछ भी ले, ग्राउंड लेवल पर अगर हम देखें तो वो मतलब सिर्फ बात करता रहता है, बोलता रहता है, लेकिन वो किसी भी तरीके से कोई एक्शन नहीं ले पाता। और यही कारण है कि वहाँ की जनता भी वहाँ की सेना को किसी भी तरह से सीरियसली नहीं ले रही। और अगर वहाँ की जनता ही वहाँ की सेना को सीरियसली नहीं लेगी तो वो लोग किस प्रकार से किसी तरह का भी ठोस जवाब दे पाएंगे, सबसे बड़ी बात तो ये है। क्योंकि देखिए, अगर आप देखें तो अफगानिस्तान के फ्रंट के ऊपर जिस प्रकार की गत हो रही है इस समय pakistan की, वो किसी से भी छुपी हुई नहीं है। और वो लोग प्रमुख तौर पर अगर देखें तो तालिबान का हाँ, तालिबान से हाथ मिलाकर अब कहीं ना कहीं पछता ही रहे, क्योंकि तालिबान अब उनके ऊपर प्रेशर बना रहा है कि भैया आप बाकी देशों से बात करो कि वो लोग हमें मान्यता दें, क्योंकि अफगानिस्तान को मान्यता नहीं दी जा रही है तालिबान सरकार को, और क्योंकि उसको मान्यता नहीं दी जा रही इसलिए कई सारे देशों में जो अफगानिस्तान सरकार के फंड्स जमा हैं जो कि बिलियन डॉलर्स में हैं, उसको रोक दिया गया है। ऐसे में pakistan की अब मुश्किल और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।